वेल्कम बैक फ्रेंच टू दा जीएस प्लेटफर्म यूट्यूब चैनल दोस्तो आज हम लोग देखेंगे अगामी सीटेट, यूपीटेट एंड आल अदर टीटी एक्जाम के लिए इन्वाइदमेंट इस्टडी का पार्ट 10 इससे पहले 9 वीडियो बनाई जा चुकी हैं अगर आपने उन वीडियो को नहीं देखा है तो आप इस चैनल की प्लेलिष्ट में चले जाईए और वहाँ पर इन्वाइदमेंट इस्टडी की प्लेलिष्ट में आप अप सभी वीड और वीडियो शुरू करने इस पहले मैं आपको बता दू, मैं अनकैडमी पर भी पढ़ाता हूँ, तो आप अनकैडमी का लर्नेंग एप डाउनलोड करके, उसमें The GS प्रेटफर्म सर्च करके, आप हमारी साथ अनकैडमी पर जुड़ सकते हैं, और मैंने अपनी अनकैडमी प एकजाम के लिए ये questions बहुत ही important है, तो आप इन सभी questions को solve करने की questions भी कीजिए, तो चलिए देखती हैं पर first question है, निम्न मैं से किसी दच्छड गंगोत्री की नाम से जाना जाता है, यानि कि दच्छड गंगोत्री क्या है, वो आपको बताना है, तो यहाँ पर दीखे, चा अंटार्कटिका महाधी पर research करने के लिए एक अंद्राक्टिक सोध केंद्र की स्थापना की गई थी, जिसे बोलते हैं दच्छड गंगोत्री, तो अब मैं आपको extra information दे दूँ, इसकी स्थापना कब हुई थी, तो दीखे, इसकी स्थापना 1983-84 में हुई थी, ठीक है, या और अंटाक्टिका पर भारत का जो तीसरा अंसंदान के अंद्र है, उसका नाम है भारती और भारती की स्थापना कब हुई थी, यह हुई थी, 2012 में, तो आपको पहले question से इतनी information मिल जाती है, तो आपका first question complete हो, next question देखते हैं, question number second, agenda 21, निवन में से किस छितर सी संबंदित है, तो यह एक बहुत ही important point है, तो देखिए, यहाँ पर जो चार option दिए गई, इनमें जो right answer है, agenda 21, सतत विकास थी संबंदित है, तो option यहाँ पर एस होगा, अब देखिए, सतत विकास है क्या यह आपको पता होना चाहिए, तो देखिए, जो industrialization बढ़ता जा रहा है, और द् के लिए जो परियावरण है, उसको काफी नुकसान पहुंचता है, परियावरण में वन संसाधन, जल संसाधन, इनका हास होने के बाद, इनकी कमी होने के बाद ही industrialization हो रहा है, तो सतत विकास में क्या है, एक ऐसा target रखा गया है, कि परियावरण को कोई भी नुकसान ना हो, और ओज्योगी करण की प्रितकिरिया भी बढ़ती जाए, तो इसी को सतत विकास कहती है, ठीक है, तुम्हें आपको बता दूँ, Agenda 21, सतत विकास की संदर में, संयुक्तराष्ट की एक स्वैचिक कार्योजना है, और इसका उद्देश 21 सदी में, विस्स परियावरण को रचित करना इसका लच्छ है, और ये कार्योजना वर्स 1992 में, ब्राजील की रियोडी जेनेरो में, संपन, पर्यावरण इविकास पर संयुक्तराष्ट सम्मीलन की इस दोरान सरजित किया गया था, तो आपको second question से इतनी information मिल जाती है, next question देखते हैं, question number third, उत्तर जो किसमे हैं, वो यहाँ पर मिल जाती है, तो उत्तर प्रदेश का जो प्रतम बायोटेक पार्क है, वो कहाँ पर है, लखनव में, तो option है यहाँ पर आपका C सही हो जाएगा, तो दीखिए उत्तर प्रदेश में बायोटेकनोलोजी पार्क किस्थ आपना लखनव में की जाएगा, जैसे स्वास्त देखवाल, क्रिसी बागवानी, पर्यावरण, और उर्जा से संबंदित बातों पर इस पार्क में ध्यान रिखा जाएगा, तो option है यहाँ पर आपका C सही हो जाएगा, next question देखते हैं, question number 4, मेधा पार्टेकर का नाम किस आंदोलन की साथ जुड तो इसका जो राइट आंसर है, नरमदा बचाओ आंदोलन, option यहाँ पर B सही हो जाएगा, यानि कि जिस प्रकार से चिपको आंदोलन की माद्यम सी वनो को बचाने कार किया गया था, उसी प्रकार से नरमदा नदी को बचाने कार, मेधा पाटेकर ने किया था, और उस आंद बचेन कमप्रिट, नेक्स्ट क्शेन आदेखते हैं क्वीशेन घ्ल मधात लाइक, विश्वत-तंभाखु निरोध दिवस इसकीन कार कार राइस संहूं के दरब स्धर्टे इक 31 थीày, अलगे को मनाया जाता है, जrau प्रतिवर्स remote coco, और एक अध्वर्शान में आब ही चुक वीडियो में इसको सामिल किया गया तो यह आपका 5th question complete हुआ उम्मीद करती हैं कि यह जो सभी questions हैं जितने भी वीडियो में जो question दिये गए हैं वो आप इसको इनको cover कर रही होंगी और सभी questions को cover करने के बात आपके past environment study related काफी information हो जाएगी जो कि आपकी examination के लिए useful साबित होगी next question देखते हैं question number 6 प्रति वर्स 19 नॉम्मबर को निम्द में से कौन सा दिवस मनाया जाता है बहुत ही important question है और पिछले वर्स यानि कि अभी हाली में जो सहाय कद्यापक लिखवित परिच्छा आजित हुई थी उसम नॉम्मबर को प्रति वर्स विस्व सोचाले दिवस की रूप में मनाया जाता है और जुलाई 2013 में ठीक है 2013 में ध्यान रखेंगी जुलाई 2013 में सजुक्तराश्ट की महसवा ने सभी के लिए सच था नामा के एक संकल्प की माध्यम से 19 नॉम्मबर को विस्व सोचाले दिव नेक्स्ट क्वेशन देखते हैं, क्वेशन नमर सेविन, भारत की प्रधान मंत्री ने स्वच भारत अभियान आधकारे ग्रूप से कप प्रारम किया था, तो यहाँ पर चार ओप्सन दिये गई है, इने में जो राय टांसर है, ओप्सन सी सही हो जाएगा, गांधी जहनती के यानि कि जो सच भारत अभियान चल रहा है, अभी भी चल रहा है, और बड़े पैमाने पर इसका विस्तार किया गया है, तो यह कब शुरू किया था, तो देखिए गांधी जी की जहनती पर 2 अक्टूबर सन 2014 को इसकी शुरू किया था, तो देखिए इसका उद्देश है, 2019 में गांधी जी की जन्द की 150 वर्स गांट तक सच भारत की उनकी सपने को पूरा करना इसका लच रखा गया है, ठीक है, तो आपको इस कुस्चन से इतनी इंफॉर्मेशन मिल जाती है, नेक्स्ट कुस्चन देखती है, कुस्चन नमर एट, इंडियन इंस्टिटूट ऑफ इंवार्मेंट निम्न मैसी कहां पर इस्थित है, तो देखिए परियावड को बचाने के लिए एक संस्थान की स्थापना की गई है, तो वो कहां पर है, तो देखिए इंडियन इंस्टिटूट ऑफ इंवार्मेंट जो संस्थान है, वो नई दिल्ली में स्थित है, तो पर ए सही हो जाएगा ठीक है और इसकी स्थापना कब हुई थी यानि इंडियन इंस्टिट्ट ऑफ एकलोजी और एन्वार्मेंट की स्थापना कब हुई थी आपको पता होना चाहिए तो इसकी स्थापना वर्ल्ड एन्वार्मेंट डे यानि विस्व पर्यावड़ दिवस क आउसर पर 5 जून 1980 को इसकी स्थापना हुई थी, तो ये एक्स्टर फेक्ट है, वो भी आपको पता होना चाहिए जैसे अगर आपसे पूछ दिया जाएगा Indian Institute of Ecology and Environment की स्थापना कब हुई थी, तो आपको इसका जो एक्स्टर फेक्ट है, वो आपको पता होना चाहिए, ये लिए हर question में आपको कुछ न कुछ एक्स्टर information मिल जाती है, तो ये आपका 8th question complete हुआ, next question देखते हैं, question number 9 Agmar Act भारत में कब लागू किया गया, तो देखिए मैं आपको सबसे पहले बता देना चाहूँए, जो 1957 में, या फिर option D 1965 में, तो इसका जो right answer है, option A, यानि कि 1937 में ये act लागू किया तो option A सही हो जाएगा, ध्यान लखेंगे ये भारत में वैधान गूरू से तपसी लागू है, ठीक है, आगे देखते हैं इस वीडियो का 10th question global 500 पुरसकार किस लिए प्रदान किये जाते हैं तो ये भी देखो, बहुत important question है तो इसका जो right answer है, option नमर सी सही होगा, यानि परियावड पृतिरक्षा के लिए, यानि कि परियावड को बचाने के लिए global 500 पुरसकार प्रदान किये जाते हैं ठीक है, अब मैं आपको इसके बारे में extra information भी दे दू क्योंकि ये कई बार exam में पूछा गया है तो देखे, global 500 जो पुरसकार है, जिसको इंगलिस में बोलते हैं global 500 role of honor ये पुरसकार, सन 1987 में 1987 में ठीक है, 1987 में ये सन्युक्तराष्ट परियावड कारक्रम यानि कि UNEP यानि कि United Nations Environment Program के दोरा इसको इस्थापित किया गया था और ये पुरसकार परियावड उपलब्दियों के लिए व्यक्तियों और संगठनों को पृतिवर्स 2003 तक प्रदान किये गई, और 2003 में बारत के डॉक्टर बिंदेश्वर पाठक कोई पृसकार दिया गया था आपको पता होना चाहिए बिंदेश्वर पाठक सुलब इंटरनिशनल के शंस्थापक है और 2003 के बाद वर्स 2005 से UNEP द्वारा इनका नाम बदलकर Champions of the Earth अवाड कर दिया गया ठीक है, और वर्स 2013 की Champion of the Earth का अवाड था वो भारती मूल की अमेर की वीर भद्रन रामा नाथन को ये पृसकार प्राप्त हुआ था ठीक है, और 2016 में Champion of the Earth का पृसकार मॉंबई की अफरोज साय को प्रदान किया गया था ठीक है, तो ध्यान लखें है इस पृसकार का नाम भी बदलता रहा है लेकिन overall इसका जो नाम है वो है Global 500 पृसकार और ये किसलिए प्रदान किया जाता है परेवड को बचाने में जो व्यक्ती या फिर जो संस्था युगदान देती है उनको Global 500 पृसकार प्रदान किये जाती है तो यह आपका 10th question complete हुआ उमीद करते हैं इस वीडियो के जो 10% आपको समझ में आई होंगी और बहुत ही important question है इनको आप अच्छी तरह से notes बनाते चाहिए cover करते चलिए क्योंकि यहाँ पर आपको important question ही provide किये जाती है तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आई तो please को like जरूर कीजिए और like करने के बाद अपने किसी facebook या whatsapp की educational group में इसको share जरूर कीजिए और अगर आपने अभी तक हमारी whatsapp अगर आपने अभी तक हमारे facebook page को join नहीं किया है तो इस वीडियो की description box में जाएए और वहाँ पर facebook page की link पर click करके आप आरे facebook page को भी join कर सकते हैं जहाँ पर आपको computer exam के लिए question मिलती रहते हैं तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार